हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। जैसा कि आप जानते हैं, आर्यन खान के बेल एप्लीकेशन की सुनवाई अभी कोर्ट में चल रही है। अभी तक लंच के पहले क्या कुछ हुआ है, किसके पक्ष में यह मामला जा रहा है, कौन पक्ष अभी तक स्ट्रांग है, जीत रहा है, लेटेस्ट इंफॉर्मेशन कोर्ट में क्या हुआ है मैं आपको इस वीडियो में देने जा रहा हूं। दोस्तों आपको बता दूं कि लंच के बाद अभी जस्ट सुनवाई फिर से शुरू हुई है, लेकिन लंच के पहले तक क्या माहौल था, कौन से पार्टी ने अपना पक्ष मजबूती से रखा है, आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। दोस्तों आपको बता दूं कि NCB के जो एडवोकेट हैं, एडवोकेट अनिल सिंह, उन्होंने शुरुआत में कह दिया कि ये जो केस है आर्यन खान का, ये बेल देने लायक फिट केस नहीं है, यानी कि आर्यन खान को बेल नहीं मिलनी चाहिए क्योंकि जो चार्जेस हैं बहुत ही ग्रेव हैं, बहुत ही सीरियस हैं, बहुत ही संगीन हैं। उसके बाद एडवोकेट अनिल सिंह ने, जो कि NCB के एडवोकेट हैं, उन्होंने कहा कि आर्यन खान को बेल नहीं मिलनी चाहिए क्योंकि वो लास्ट तीन साल से ड्रग्स कंज्यूम कर रहा है, यानी कि ड्रग्स ले रहा है। इसके बाद NCB के एडवोकेट ने कहा कि जो ड्रग्स अरबाज मर्चेंट के पास से मिली है वो एक्चुअली दोनों कंज्यूम करना चाहते थे, यानी कि आर्यन खान और अरबाज खान दोनों के कंजप्शन के लिए वो ड्रग था अरबाज मर्चेंट के पास। इसीलिए ये कहना ठीक नहीं है कि क्योंकि आर्यन खान के पास कोई ड्रग्स नहीं मिला तो उसे छोड़ देना चाहिए, ऐसी बात नहीं है, क्योंकि अरबाज मर्चेंट के पास जो ड्रग्स थे वो आर्यन खान के लिए भी थे, यानी कि आर्यन खान के कंज्यूम करने के लिए भी वो ड्रग्स रखे गए थे। इसके बाद एडवोकेट अनिल सिंह यानी कि NCB के एडवोकेट ने कहा कि ड्रग्स जो अरबाज मर्चेंट के पास थे, उन्होंने प्लान किया था कि शिप में जाकर they will have a blast, यानी कि शिप में जाके वो इसे कंज्यूम करेंगे। एडवोकेट अनिल सिंह NCB के एडवोकेट ने उसके बाद कहा कि NDPS में कुछ धाराएं ऐसी हैं, कुछ सेक्शन ऐसी हैं जिनका क्वांटिटी ऑफ ड्रग्स से कोई लेना लेना देना नहीं है, क्योंकि एक बार अगर स्टैब्लिश्ड हो गया कि ये एक गैंग की बात है, एक ट्रैफिकिंग की बात है, इसमें कुछ ट्रेडिंग की बात है, इंटरनेशनल लिंक की बात है, तब क्वांटिटी ऑफ ड्रग्स ये मायने नहीं रखते हैं। और NDPS के कुछ सेक्शंस ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि एक बार अगर कनेक्शन स्टैब्लिश्ड हो गया तब फिर क्वांटिटी ऑफ ड्रग्स कोई मैटर नहीं करता है। उसके बाद उन्होंने कहा कि NCB पूरे एंटायर गैंग को पकड़ना पकड़ना चाहती है जो कि इस ड्रग ट्रैफिकिंग में इन्वॉल्व हैं, यानी कि ये मामला इतना सिंपल नहीं है। ये मामला एक बंदा ड्रग्स ले रहा है, कंज्यूम कर रहा है, इतना तक सीमित नहीं है। ये एक कॉन्स्पिरेसी की बात है, ये एक इंटरनेशनल ट्रैफिकिंग, ड्रग ट्रैफिकिंग की बात है, इंटरनेशनल लिंक की बात है, और ये एंटायर गैंग को NCB पकड़ना चाहती है जो इन्वॉल्व हैं इस ड्रग ट्रैफिकिंग में। तो ये नॉर्मल सिर्फ ड्रग कंज्यूम करने की बात नहीं है, यहाँ पे ड्रग ट्रैफिकिंग की बात है, यहाँ पे ड्रग खरीदने और बेचने की बात हो रही है। इसीलिए यहाँ पे ये कहना कि बस एक बंदा ने कंज्यूम करने के लिए रखा था, ये इतना सिंपल मैटर नहीं है। तो यहाँ तक दोस्तों अभी तक हुई है बात लंच के पहले तक ऐसा लग रहा है कि NCB ने बहुत स्ट्रांगली अपना केस रखा है। NCB यही कहना चाह रही है Court से कि ये एक ड्रग कंजम्पशन का सिर्फ बात नहीं है, यहाँ पे ड्रग ट्रेडिंग की बात है, यहाँ पर एक कॉन्स्पिरेसी की बात है, यहाँ पे इंटरनेशनल लिंक की बात है। बहुत ही बड़ा और सीरियस मामला है, इसीलिए यहाँ पे बेल नहीं मिलनी चाहिए आर्यन खान को। तो ये बड़ी बात है दोस्तों। जैसे जैसे और इन्फॉर्मेशन आएगी, लंच के बाद जस्ट अभी सुनवाई फिर शुरू हुई है, देखें आगे आगे क्या होता है। लेकिन अभी तक जो एडवोकेट अनिल सिंह ने रखा है बात Court में, वो मैंने आपको बताया है। बने रहेगा मेरे चैनल से, जैसे ही इंफॉर्मेशन आएगी आर्यन खान को बेल मिला कि नहीं मिला, मैं आपको तुरंत आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। मिलता हूं अगले वीडियो में दोस्तों। बाय।